अब जो हम टॉपिक पढ़ रहे हैं वो है डारेक्शन सेंस बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक है ये और बहुत असान भी है ठीक है और सबसे इंपॉर्टन बात मैं आपको बताओं कि ये आप कोई भी एक्जाम उठाई चाहिए PSU एंटरेंस एक्जाम का या SSC का या बैंकिं मिलेगा मैंने ऐसा कोई भी एक्जाम नहीं देखा जहां पर इससे questions नहीं आये हो तो इसलिए हम यहां पर तीन problem solve करेंगे सबसे पहले कुछ prerequisites है मैं आपको यहां पर पता दू हम यहां पर जानते हैं यह आपका North है यह आपका South है यह आपका East है और यह आपका West है ठीक है South East और यह वाली जो direction है वह आपकी क्या होती है North West तो यह हमारे directions है आईए इंक्यू पर कुछ problems देखते हैं तीन problems हम देखेंगे एक-एक करके तो यह हमें problem दी हुई है a man is facing west he turns 45 degree in the clockwise direction and then another 180 degree in the same direction and then 270 degree in the anti-clockwise direction which direction is he facing now यह 4 options हमें दिये हुए है और हमें answer को निकालना है तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं a man is facing in the west that means वो यहां पर इस तरफ face कर रहा है ठीक है then he turns 45 degree in the clockwise direction that means इस तरफ तो 45 degrees आपका यहां पर गुमा तो अब वो इस तरफ face कर रहा है that means north west direction में face कर रहा है and then 180 degree in the same direction that means अभी भी clockwise direction में 180 degree और हुमा that means यहाँ पर यह आपका 180 degree और हमने cover up कर लिया अब वो इस तरह face कर रहा है ठीक है इसके बाद का गया है and then 270 degree इसके बाद क्या करता है anti clockwise direction this is 180 this is 45 ठीक है इसके बाद वो 45 direction और यह 45 लिया और इसके 45 direction और वो यहाँ पर नीचे आता है तो आपका यहाँ पर total कितना हो जाता है 270 because अगर आप यहाँ से यहाँ तक पूरा लो गया यह कितना हो गया 270 degree हो गया anti clockwise में तो यह अब किस तरह face कर रहा है southwest यह west है यह आपका south है तो यह वाला direction कौन सा हो गया southwest hence option d is the right answer to this question ओके तो आईए second question देखते हैं कौनाल walks 10 km towards the north from there he walks 6 km towards the south then he walks 3 km towards the east how far and in what direction is he with reference to his starting point यह चार options हमें दे हुए हैं और हमें यहाँ पर इस conclusion को निकालना है तो आप यहाँ देखिए कौनाल initially यहाँ पर कड़ा था ठीक है he walks 10 km towards north that means यहाँ पर इस तरफ बड़ावो और 10 km तर गया that means यह वाली distance जो है वापकी हो गई 10 km की यहाँ पर पहुंचने के बाद then he walks 6 km towards the south that means वह 6 km आपका यहाँ पर वापस आया that means यह वाली distance आपकी 6 km की थी तो आपकी यह वाली जो बची बची वी distance थी वह कितनी हो गई 4 km की यहाँ से उसके बाद का आगया कि वह 3 km towards the east गया that means यह आपका यहाँ से यहाँ तक आया 3 km इसके बाद पूछा गया वह यहाँ पर stand है खड़ा हुआ है इससे पूछा गया कि यह जो starting point था as यहाँ से वो कहाँ पर खड़ा है अगर आप देखोगे तो नौर्थ इस्ट डिरेक्शन में खड़ा है इसकी तुल्ना में इसकी तुल्ना में because यह वाली जो डिरेक्शन है वो आपकी किस में आएगी नौर्थ इस्ट में आएगी यह इस्ट है यह नौर्थ है और यह कितना हो अगर आप यहाँ पर आपका पैथोगर स्थरम लगाओ यह यह वाला जो डिस्ट इस्ट इस तुल्ना हो गया थीक है तो 5 ऑप्शिन दी इस दी राइट आप इस प्थेस्ट आप स्टीन ओके तो फाइनली लास्ट प्रॉब्लम देखते है इस बाप यह पर केलाश फेसे तोवर्स नौर्थ तुर्णिंग तो इस राइट राइग 25 meters, he then turns to his left and walks 30 meters, next he moved 25 meters to his right, he then turns to his right again and walks 55 meters, finally he turns to the right and moves 40 meters, in which direction is he now from the starting point, ये चार ओप्शन हमें दियो हैं, तो आईए हम इसका डिगरम ब्रॉ करते हैं, सबसे पहले का आगे, कलाश is facing towards the north, that means, वो इस तरह face कर रहा है, turning to his right, यहीं से उसने अपना direction, ये इसका left-hand side है, ये right है, that means, वो इस तरह point face कर रहा है, he walks 25 meters, that means, हम यहाँ पे कैलाश आपका, यहाँ पे कितना distance तल के आगे, 25, ये आपका starting point था, right, then, उसके बाद क्या गया है, he turns to his left, तो अगर left जो है, ये आपका right होगा, और अब ये वाला आपका left होगा, that means, अब उसने अपना direction इस तरह कर लिया है, left direction करने के बाद, he walks 30 meters, that means, यहाँ पे वो 30 meters तक आया, ये आपका 30 meters होगा, इसके बाद का आगया, next, he moves 25 meters to his right, travel किया, 25 meters, इसके बाद का गया, finally, he turns to his right, देखे, right इसके तुल्ला में, यहाँ से आप देखोगे, ये इसका ये वाला right होगा, और ये वाला आपका left होगा, that means, यहाँ पे वो right मुड़ा, और कितना walk किया, उसने, 55 meters, that means, यहाँ पे हम कह सकते हैं, वो 55 meters यहाँ पे चला, उसके बाद उसने, again, आपका right लिया, अगर आप इस तरह इसका head है, ये इसका right हुआ, ये इसका left हुआ, that means, again, उसने यहाँ पे right move लिया, और वो कितने distance रहा, 40 meters चला, that means, यहाँ पे कहीं वो आया, यहाँ पे इस तरह पे कड़ा, ये 40 meters हो गया, अब हम से पूछा गया, in which direction is he now, from the starting point, ये आपका south है, ठीक है, ये आपका south है, और ये आपका क्या हो गया, south east हो गया, south east direction में आपका खड़ा है, hence option D is the right answer to this question.